नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आप सब देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ रितिका। आज jammu कश्मीर की पांच जानकारी की ओर रुख करने से पहले हम सब मिलकर उन वीर जवानों को याद करते हैं जिन्होंने आज के दिन अपनी शहादत दी थी। अपनी ड्यूटी पर उनके कॉन्वाई के ऊपर जो है वो एक अटैक हुआ था जिसमें वो उन 40 वीर जवानों ने शहादत दी थी। तो आज सब हम मिलकर 14 फरवरी को उन सभी को नमन करते हैं, उन सभी को याद कर कर उन्हें एक श्रद्धांजलि देते हैं। तो चलिए रुख करते हैं jammu कश्मीर की आज पांच बड़ी खबर की ओर, जहां पर पहली खबर आपको बता दूं कि गृह मंत्री अमित शाह ने jammu कश्मीर में होने वाले इलेक्शंस पर कुछ कहा है। आप लोग जानते हैं कि 2019 में बीजेपी लेड पार्टी ने, बीजेपी लेड गवर्नमेंट ने जो है वो jammu कश्मीर से आर्टिकल को हटाया था, यानी कि 370 और 35 ए को एब्रोगेट किया था। उसके बाद बहुत से तबके ऐसे हैं कि आज दिन तक वो लोग 370 की मांग कर रहे हैं, लेकिन जो गृह मंत्री है उन्होंने एक न्यूज एजेंसी से बात करते हुए एक इंटरव्यू देते ये स्पष्ट किया है कि इलेक्शंस जब होंगे, जब इलेक्शन कमीशन jammu कश्मीर में इलेक्शन की अनुमति देंगे, इलेक्शंस होने के बाद जब कोई पार्टी आती है तभी पता लग पाएगा कि 370 jammu कश्मीर में वापस आएगी या नहीं आएगी। उससे पहले इस चीज की डिमांड करना, उससे पहले ये ढोल पीटना, ये सब नाजायज है। जबकि जब पार्टी आएगी कोई इलेक्शंस के बाद तभी पता लग पाएगा। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि बहुत से तबके अभी भी ऐसे हैं जो कि लोगों को भड़काने का कार्य कर रहे हैं कि 370 से हमें ये नुकसान हुआ है, 370 से हमें वो नुकसान हुआ है। जबकि मैं आपको बताऊं, जो कि अमित शाह के वर्ड्स हैं, जो हमारे गृह मंत्री हैं, उनके वर्ड्स हैं, उनका ये कहना है कि jammu कश्मीर में डेवलपमेंट बिल्कुल ग्राउंड लेवल से धीरे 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 उसका ग्राफ रेस होना शुरू हो चुका है। जिस तरह से प्रोजेक्ट्स इस समय jammu कश्मीर में चल रहे हैं, जिस तरह से डेवलपमेंट यहाँ पर हो रही है और जो टेररिस्ट के अटैक्स हैं वो ग्रेजुअली कम होते नजर आ रहे हैं। तो ये फायदे थे 370 के, जो कि बीजेपी लेड गवर्नमेंट ने 2019 में इस आर्टिकल को एब्रोगेट किया था। तो ये एक न्यूज़ एजेंसी से इंटरव्यू करते हुए उन्होंने बात की है। तो उनका कहना है कि इलेक्शन कमीशन के हाथों में है कि उन्होंने इलेक्शंस कब कंडक्ट करवाने हैं और ये जनता के हाथों में है उन्होंने किस पार्टी को jammu कश्मीर के लिए चुनकर लाना है जो कि उनके फायदे के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए, उनके विकास के लिए कार्य करेगा। ये तो तभी स्पष्ट हो जाएगा कि 370 कब आएगी jammu कश्मीर में और कब नहीं आएगी। तो आज की दूसरी खबर की ओर रुख करते हैं कि jammu के जीजीएम साइंस कॉलेज में स्टूडेंट्स ने ये आरोप लगाए हैं कि हॉस्टल में रहने वाले बच्चों ने उनके ऊपर स्टोन पेल्टिंग की है, यानी कि उनके ऊपर पथराव किया गया है हॉस्टल में रहने वाले बच्चों की ओर से। और ये मामला सामने तब आया जब उस कॉलेज के कुछ बच्चों ने ये मामला कुछ मीडिया कर्मियों के आगे रखा। उसके बाद ये मामला लाइट में आया, यानी कि लोगों की नज़र में आया। अब इस मामले में जो है वो कॉलेज प्रशासन इंटरवीन करेगी और ये देखेगी कि ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं ये जायज़ है, और अगर जायज़ है तो कौन बच्चे हैं जो कि हॉस्टल में रहकर इस तरह से कार्य कर रहे हैं और कॉलेज का माहौल बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो कुछ स्टूडेंट्स जो है उन्होंने ये आरोप लगाया कि उनके ऊपर जीजीएम साइंस कॉलेज में पथराव हुआ है। तो आज की तीसरी खबर की ओर रुख करते हैं कि शुरुआत में मैंने आपको बताया कि आज पूरा देश उन वीर जवानों को याद कर रहा है जिन्होंने jammu कश्मीर के लिए, अपने देश के लिए अपनी ड्यूटी पर तैनात अपनी शहादत दी है। आज पूरा देश उन्हें नमन कर रहा है, श्रद्धांजलि दे रहा है। वहीं अगर मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बात करूं तो उन्होंने भी ट्वीट करके उन वीर जवानों को याद किया है, उन वीर जवानों की जो है उन्हें श्रद्धांजलि दी है। तो उन्होंने अपने ट्वीट में क्या लिखा है मैं आपको पढ़कर बता दूं। उनका ये कहना है कि मैं अपने उन सभी वीर जवानों को जो जिन्होंने पुलवामा अटैक में अपनी शहादत दी है, वो 40 वीर जवान जिनसे हमें हिम्मत मिलती है, जिनसे हमें मजबूती मिलती है कि अपने देश को, अपने एक इंडिया को एक स्ट्रॉन्ग इंडिया डेवलप करके आना है, उनके इस कर्ज को मैं नमन करता हूँ, उन लोगों को मैं श्रद्धांजलि देता हूँ और उनसे बहुत सी हिम्मत आती है। लेकिन इस नुकसान की तो भरपाई नहीं की जा सकती है जो कि शहादत हुई है। लेकिन उन्होंने ये भी याद किया है कि उन पुलवामा अटैक में जितने वीर जवानों ने शहादत दी थी, उस अटैक को रिटेलिएट करने के लिए बालाकोट में जितने भी टेररिस्ट कैंप्स हैं उनके ऊपर भी एक अटैक किया गया था इंडियन एयर फोर्सेस के ओर से। तो ये कुछ जो है उन्होंने उन्हें नमन करते हुए, उन्हें याद करते हुए श्रद्धांजलि दी है। तो आज की चौथी खबर की ओर रुख करते हैं कि जहां पर जम्मू कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट में लिथियम पाया गया था और बहुत से लोगों को उससे इसके जानने के बाद क्यूरियोसिटी थी, बहुत से लोगों ने उससे लाइमलाइट में भी लेकर आए, उस बारे में इतनी क्यूरियोसिटी थी कि उस चीज़ के बारे में जानने की कोशिश तक की गई लोगों की ओर से, पर्टिकुलरली सर्च करके। तो ये चीज़ जब देश के अलग अलग कोने में फैली, हमारे हिंदुस्तान के अलग अलग कोने में फैली, तो ये जानकारी जब टेररिस्ट की ओर के गई तो उन्होंने इस चीज़ को लेकर एक थ्रेट इशू किया है, जिसमें ये कहा है कि अगर किसी ने भी ये लिथियम मिलने के बाद किसी ने माइनिंग करने की कोशिश की तो ये उनके लिए अच्छा नहीं होगा। आपको बता दूं पीएएफएफ जो कि जैश ए मोहम्मद का एक टेररिस्ट ग्रुप है, उनकी ओर से ये थ्रेट वारंट इशू किया गया है कि इस चीज़ की अगर किसी ने भी माइनिंग की तो उसके लिए ये अच्छा नहीं होगा। तो साफ तौर से जो है वो ये चाहते हैं कि ये माइनिंग उनके हाथ लग जाए, बल्कि बाकियों के हाथ ना लगे, जो कि आप लोग जानते हैं कि उनकी ओर से जितने भी थ्रेट इशू किए जाते हैं तो वो कितने दावेदार होते हैं और कितने खोखले होते हैं। तो आज की आखिरी खबर की ओर बात करते हैं कि नशा तस्करी जम्मू कश्मीर के लिए एक अहम मुद्दा बनकर सामने उभर रहा है। हमारे जम्मू कश्मीर के ज़्यादा से ज़्यादा यूथ नशे की ओर अग्रसर हो रहे हैं और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि चाहते हैं कि jammu कश्मीर का यूथ प्रोग्रेस ना करे, डेवलप ना करे, बल्कि इन सब चीज़ों में ही लगा रहे। तो ऐसे में कुछ कर्मी ऐसे भी हैं जो तो दिखाते हैं हम सरकार के लिए कार्य कर रहे हैं, लेकिन अंदरूनी वो कार्य सरकार को नहीं, देश के लिए हानि पहुंचाने का काम कर रहे होते हैं। तो कुछ ऐसे सैन्य कर्मी हैं जिन्होंने jammu कश्मीर में और jammu कश्मीर के बाहर भी अलग अलग हिस्सों में नशा तस्करी का कार्य शुरू किया गया था और ऐसे पांच सैन्य कर्मी हैं जिन्हें पता लगने के बाद हमारी गवर्नमेंट ने, हमारी अथॉरिटीज़ ने उन्हें सस्पेंड किया, उनके खिलाफ अरेस्ट वारंट जो है वो इशू किया और उन्हें अरेस्ट कर लिया गया। और अब उनकी ओर से, उनके लॉयर्स की ओर से जो है वो उनकी बेल के लिए एक प्ली की जा रही है, उनकी बेल की मांग की जा रही है, लेकिन ये उनकी याचिका को खारिज कर दिया गया है और जितने पांच सैन्यकर्मी हैं वो अरेस्ट ही रहेंगे। आपको ये भी बता दूं कि कुपवाड़ा जिला में सतारह सदस्य का मॉड्यूल भी भांडाफोड़ किया गया था जो कि नशा तस्करी करता था। ये पिछले साल यानी कि आज से दो महीने पहले दिसंबर की बात बता रही हूँ, जहां पर सतारह लोगों का मॉड्यूल का भांडाफोड़ भी किया गया था। तो ये थी jammu कश्मीर की पांच अहम जानकारी जो कि मैंने आप लोगों के समक्ष पहुंचाने का प्रयास किया है। आप लोगों को ये अपडेट किस तरह से लगी अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखना ना भूलेगा। और आप लोगों के लिए सवाल है कि जो आर्टिकल तीन सौ सत्तर एब्रोगेट किया गया था और बहुत से तबके ऐसे हैं जो कि इसे वापस लाने की मांग कर रहे हैं और बहुत से तबके ऐसे जो कि इसे सपोर्ट करते हैं जिन्होंने ढोल ताशों के साथ इसका स्वागत किया था। तो आप लोग जो amitshah हमारे गृह मंत्री का बयान है उस चीज़ को किस तरह से देखते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखना ना भूलेगा और साथ ही साथ देखते रहिए बाहू एक्सप्रेस।